दोस्तो प्रति दिन सहद खाने के होते हैं 10 बड़े फायदे दोस्तो आपने अगर हमारा चनल अभी तक सब्स्राइब नहीं किया तो सब्स्राइब कर लिजी क्योंकि मैं हेल्ट से जूड़ी ऐसी इंफॉर्मेशन लाता रहता हूँ कई वर्सों से सहद का इस्तमाल एक महत्वपूर औसदी के रूप में किया जा रहा है सहद का सेवन कई परिसानियों को दूर करता है वहीं इसका इस्तमाल सुंदर्ता को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है नेशनल हनी बोर्ड के मताबिक सहद में फैट, कोलेस्ट्रॉल्स और सोडियम नहीं होता जिसके कारड यह इम्मूर्टी को मजबूत बनाता है इससे आप सर्दी में होने वाले छोट मोटी समस्याओं से बचे रह सकते हैं सहद में फ्रूट, ग्लुकोज, आयरन, कैलसियम, फासपेट, सोडियम, पूरीन, पोटैसियम, मैगनीसियम जैसे गुण होते हैं जो सरीर को बैक्टीरिया से बचाने में आपकी मदद करते हैं इसके साथ ही इसमें एंटिसेप्टिक, एंटिबायोटिक, बिटामिन B1, बिटामिन B6 भी भरपूर मातरा में पाये जाते हैं जो की आपके सेहद और खुबसूर्ती के लिए काफी फायदे मंद है तो आईए जानते हैं सहद खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं जिसमें पहला है यह एनरजी देता है सहद में मौझूद ग्लूकोज को सरीर तुरंट एब्जॉर्ब कर लेता है जिसे से दिन भर में बोडी में एनरजी बनी रहती है साथ ही एकसरसाईस से पहले आधा चमच सहद खाने से आपको ठकान महसूस नहीं होता आप चाहें तो चाय या कॉफी में चीनी के बजाए सहद का प्रयोग कर सकते हैं दूसरा है खासी में फैदे मंद है 2012 में हुई एक सोध के अनुसार कहा गया कि रोजाना दो चमच सहद खाने से खासी जल्दी ठीक हो जाता है साथ ही इसमें एंटी माइक्रोबियल के गुड होने के कारण इसके सेवन से इंफेक्शन पैदा करने वाले बैक्टिरिया खत्म हो जाते हैं तीसरा है दिल की बिमारी से सुरक्षा एक्सपर्ट के मताबिक सहद का सेवन खून में पालिफेनिक एंटी आक्सिडेंट का लेवल बढ़ाता है जिसे से आप दिल की बिमारियों से बचे रह सकते हैं चौथा है अच्छी नीद के लिए हिल्थ एक्सपर्ट का मानना है कि सहद से सेरोटेनिन केमिकल निकलता है जो आपके मूड को बहतर बनाता है दरासल सरीर यह सेरोटोनिन केमिकल को मेलाटोनिन केमिकल में बदल देता है जो खराब नीद के लिए जिम्मेदार होता है ऐसे में अगर आपको अनिद्रा की समस्या है तो रात को सोने से पहले एक गिलास गर्म दूद में सहद मिला कर सेवन करें इससे आपको नीद अच्छी आएगी आच्वा है इम्यूटी मजबूत बनाने में एंटी आक्सिदेंट और एंटी बेक्टिरियल बुड होने के कारण सहद का सेवन इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है सुबह खाली पेट गुनगुने पानी से सहद और नीबू का सेवन करने से आपको बहुत फायदा मिलेगा छटा है बलड पेसर को कंट्रोल करने में रोजाना एक चमच सहद हलके गर्म पानी में मिला कर पीने से बलड पेसर कंट्रोल रहता है साथवा है वजन नियंत्रित करने में एक स्टडी में बताया गया कि सहद भूक को नियंत्रित करता है जिससे वजन कम होता है रात को सोने से पहले सहद का सेवन करने से ज़्यादा कैलोरी बर्न होती है इसके अलावा आप चाय कॉफी या किसी भी वेट लूज ड्रिंक में चीनी के बजाए सहद का प्रियोग करें इससे वजन कंट्रोल में रहेगा आठवा है एंटी एजिंग सहद में एंटी एजिंग गुण होते हैं जो इसकीन में होने वाली जुरियों और रिंकल्स की समस्या को रोग देता है इसके साथ ही सहद खाने या लगाने से मित को सिकाओं में जान आ जाती है नवा है सामले पन को दूर करे, गोरी रंगत पाने के लिए सहद दूद पपीता और मिल्क पाउडर मिलाकर चेहरे पर लगाने और फिर सूखने पर चेहरा धोले, रोजाना इस पैक को लगाने से तवचा की रंगत निखर जाएगी दस्वा है बालों से जुड़ी समस्या से राहत पाने में सहद में जैतून का तेल मिक्स करके रात को सोने से पहले बालों के किनारों और स्कैलप लगाएं सुबह बालों को सैंपू से धोएं हपते में कम से कम दो बार ऐसा करें इससे आपके बालों की समस्या दूर हो जाएगी